आज जो वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ वो गोविंदा फैंस के लिए थोड़ा सा नहीं, थोड़ा ज़्यादा नेगेटिव हो सकता है। ऐसा नहीं है कि मैं गोविंदा का फ़ैन नहीं रहा हूँ। 1990s में जब मैं कॉलेज में था उस वक्त उनकी मूवीज़ को देखकर ही मैंने खुद को एंटरटेन किया था। चाहे वो हीरो नंबर वन हो, अनाड़ी नंबर वन हो, कूली नंबर वन हो, ये नंबर वन जो मूवीज़ गोविंदा बनाते थे इनको हम कभी भी मिस नहीं किया करते थे। और इवन अभी जो रिसेंट मूवी आई उनकी आ गया हीरो, वो भी मैंने सिनेमा हॉल यानी मल्टीप्लेक्स में जाकर देखी। मैं भी बहुत बड़ा गोविंदा का फ़ैन था, पर अब नहीं हूँ, क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसी हरकत कर दी इंडियन आइडल के सेट पर कि उनकी इमेज मैंने आसमान पे जमा रखी थी, वो धरती पे आई और सीधे पाताल पे चली गई। आपको भी अगर जानना है कि ऐसा क्या किया गोविंदा ने जिससे उनकी इमेज ख़राब हो गई मेरी नज़रों में, और आप मेरे एंगल से देखेंगे तो आपकी नज़रों में भी उनकी इमेज ख़राब हो जाएगी। मेरा एम यहाँ पर किसी की इमेज बिगाड़ना या संवारना नहीं है। मेरा एम बस इतना ही है कि आपके सामने रियल फैक्ट्स मैं सही तरीके से रख सकूँ। तो अगर आपको जानना है इस बारे में तो आपको एक ही चीज़ करना है, आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल जो है सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना है। देखिए, इंडियन आइडल का जो शो है इसमें इमोशंस की भरमार होती है, क्योंकि इसमें नेहा कक्कड़ है, हिमेश रेशमिया है, ये दोनों लोग ही बहुत ही इमोशनल हैं और कभी-कभी इनके आंसू छलक जाते हैं, कभी नकली कभी असली भी छलक जाते हैं जब भी कोई इमोशनल मामला आता है। और गोविंदा जब आए उस दिन सेट पर तो नेहा कक्कड़ पहले से ही बहुत इमोशनल थी। उन्होंने ये बताया कि जब वो बहुत छोटी लड़की थी तब वह ऐसा घूंघट ओढ़ के बैठती थी और उनके पेरेंट्स पूछते थे कि नेहा, नेहू, तुम्हारा दूल्हा कौन है? तो वो बोलती थी कि मेरा दूल्हा गोविंदा है। गोविंदा की मूवीज़ नेहा ने बताया तब से वो देख रही हैं जब से उन्हें बोलना भी नहीं आता था। और जब गोविंदा ने ये कहा कि नेहा उनकी सबसे फेवरेट सिंगर है तो बहुत ही खुश हुई। लेकिन फिर उसके बाद यहाँ तक सब ठीक था, फिर छिछोरापन जो गोविंदा ने शुरू किया, एक तो गोविंदा की वाइफ और उनकी बेटी भी साथ में आई थी। बड़ी हिम्मत चाहिए साहब, वाइफ और बेटी और साथ में पूरा इंडिया देख रहा हो जब नेशनल टीवी पर, तो आप छिछोरापन करें, ओछापन करें, इसके लिए बहुत ही ज़्यादा हिम्मत चाहिए। एक पर्सन और भी मेरे माइंड में आ रहे हैं, उदित नारायण।
जो आदित्य नारायण के पिता हैं, ग्रेट सिंगर, लेकिन उनको मैंने देखा था पिछले सीज़न में, जो एक कांजीलाल नाम की, अरुणिता कांजीलाल नाम की जो सिंगर है, बात करते करते और गाना गाते गाते चार पाँच बार उन्होंने हाथ पकड़ा और सही तरीके से नहीं पकड़ा। गाना गाते गाते, अरे बेटी क्या पोती की उम्र की लड़की है वो, अठारह उन्नीस साल की, और उसको देखकर वो ऐसे फीलिंग लेके गा रहे थे जैसे कि हीरो हीरोइन हो। थोड़ा अजीब लगता है। कुमार सानू भी आए थे उस शो में, उनका ऐसा नहीं था। अलका जी के साथ भी कुछ छिछोरापन, वो चलो अलाउड है क्योंकि वो पुराने दोस्त हैं। तो अरुणिता कांजीलाल के साथ में भी थोड़ा अजीब लगा था। और गोविंदा की जो छिछोरापन उन्होंने किया है, ये आप सब ऑब्जर्व नहीं कर पाएंगे, मेरे एंगल से आपको देखना पड़ेगा, क्योंकि मैं सेक्सुअल जानकारी पे इतना रिसर्च करता हूँ कि मेरी आंखें एक्सरे बन चुकी है, मेरी आंखों से ये चीज़ें बच नहीं सकती है। देखिए, हुआ यूँ कि जब उनसे पूछा गया गोविंदा से कि आप डांस करेंगे क्या, तो उन्होंने कहा कि नहीं, अगर नेहा करे कहेगी तभी मैं डांस करूँगा। तब नेहा एकदम शर्म से लाल हो गई। आप देखिएगा फिर से, यूट्यूब पे अवेलेबल भी है वो एपिसोड। फिर गुब्बारे का एक सीन आया जिसमें हिमेश रेशमिया और गोविंदा की बेटी और एक और जो एंकर थे वो और साथ में गोविंदा की वाइफ की जोड़ी बनाई गई थी और गोविंदा और नेहा कक्कड़ की जोड़ी थी। उन्हें क्या करना था, पीठ के तरफ गुब्बारे रखकर दोनों को पीठ से पीठ के बीच में गुब्बारे रखकर ट्रैवल करवाना था। वो शो अच्छे से हो गया। उसके बाद पता नहीं क्या हुआ गोविंदा को कि कम से कम 10 से 12 बार उसने नेहा को ऐसे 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 किया। और हर्ष लिम्बाचिया भी चीपनेस की हाइट कर दी जब उन्होंने कहा कि गोविंदा जी आपने तो सारे गुब्बारे दबा दिए, सारे बैलून्स दबा दिए। आप समझ सकते हैं, सारे बैलून्स दबा दिए मतलब स्तन के बारे में बात कर रहे थे वो नेहा कक्कड़ की। उसके बाद आप नेहा के एक्सप्रेशंस देखिएगा, विशाल ददलानी के एक्सप्रेशंस देखिएगा और हिमेश रेशमिया के एक्सप्रेशन देखिएगा। उन्होंने इतना बड़ा what a moment, लेकिन एक्चुअली उनके चेहरे पे और गोविंदा की वाइफ और उनकी बेटी के चेहरे पे एक्सप्रेशन देखिएगा, क्लियरली विजिबल था कि गोविंदा ने छिछोरापन कर दिया था। तो ये इन्फॉर्मेशन मैंने आपके सामने रखी है, आप ज़रूर ज़रूर यूट्यूब पे देखिएगा। मैं गोविंदा के खिलाफ नहीं हूँ, is a great actor, he has been a great actor, लेकिन ये जो उन्होंने किया है ये बहुत ही छिछोरी हरकत है। क्या लगता है आपको, आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और साथ में बेल आइकन को हिट करिएगा, फ्रेंड से शेयर करिएगा। बेल आइकन इसलिए हिट करिएगा जिससे मेरे सारे वीडियोस आपको आसानी से मिल जाएंगे। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करते हुए। तब तक के लिए bye bye, take care friends.